One good evening and welcome back to my new vlog. तो ये जो वीडियो है ये मंडे का वीडियो है, इवनिंग से मैं इसको शुरू कर रही हूँ। और अभी ना गर्मियाँ बहुत ज़्यादा आ गई हैं, तो मैंने क्या कर दिया है ना कि अपने सुबह के कुछ कामों को ना इवनिंग टाइम पे शिफ्ट कर दिया है। और उन्हीं में से एक काम है ये बैल्कनी वॉश करने का काम। तो सुबह ना बहुत जल्दी जो है धूप आने लगी है, एकदम से बैल्कनी में बहुत तेज़ धूप आ जाती है और गर्मी भी कुछ ज़्यादा ही हो गई है ना, तो सुबह ये सारी चीज़ें करने का जो है ना मन नहीं करता है। तो कोशिश यही रहती है कि जैसे गर्मी आ गई है ना, तो जो भी इस तरीके के काम होते हैं जो बैल्कनी में जाके करने होते हैं वो जो है मैं इवनिंग टाइम पे करूँ। तो अभी मैं वही कर रही थी, मैंने जो है सारी की सारी बैल्कनी एक एक करके अच्छे से वॉश कर ली है। और जब तक मैं कर रही थी बैल्कनी वॉश, तब तक वंशिका के पापा ने बना दी थी गर्मा गर्म दो कप चाय। तो इवनिंग का ये मुझे फ़ायदा हो गया कि चलो आ, मैं दूसरे काम करती रही तो तब तक हस्बैंड ने यहाँ पर चाय बना दी। और अभी गर्मियाँ आ गई हैं ना, तो बेहतर यही रहता है कि आप अपनी चीज़ों को मतलब अपने रूटीन को ना थोड़ा सा अलग कर लो, ताकि आपको आ, कोई भी काम करने में बहुत ज़्यादा कठिनाई ना हो, इजीली सारे काम हो जाए। मुझे ध्यान आया कि आज बच्चों ने जो है टिफ़िन बॉक्स अभी तक नहीं निकाला है, क्योंकि आज दोपहर में उनको मैं कहना भी भूल गई थी कि अपना टिफ़िन जो है वो अपने बैग से निकाल लो, तो मुझे याद आ गया तो मैंने ही निकाल लिया है। इस टाइम पे दोनों बच्चे ट्यूशन गए हुए थे और उसके बाद ना मैं उनका टिफ़िन चेक करती हूँ तो ये वेदांश का टिफ़िन है जो कि पूरा खाली होके आया है, लेकिन सब्ज़ी उसने नहीं खाई है। और दूसरा जो टिफ़िन है ना येलो कलर का, उसमें मैंने वंशिका को दिया था। तो मैंने ना वंशिका के लिए आज दो पराठे दिए थे, जिसमें वन एंड हाफ़ वो खा के आई है और आधा जो है ना बचा के आई है। और साथ ही साथ देखिए सब्ज़ी भी जो है ना वैसे ही लेकर आई है। मतलब बच्चे ना सब्ज़ी खाने में बहुत ज़्यादा चूज़ी हैं। अभी ये मटर मशरूम की सब्ज़ी थी तो उनको इतनी ज़्यादा पसंद नहीं आई होगी। वो सुबह मना भी कर रहे थे कि मत बनाओ हमारे लिए, लेकिन मैंने वही है कि नहीं ज़बरदस्ती करके बना ही दी, क्योंकि डेली के डेली पनीर भी मैं कब तक बनाऊँगी। यही है कि चलो जो मैंने उन्हें पराठे दिए थे वो थोड़ी थोड़ी सब्ज़ी उन्होंने लगा के खा ली, तो मुझे उसी में ही तसल्ली हो गई कि टिफ़िन में वो कुछ बचा के नहीं लाए हैं। वंशिका को भी अगर मैं एक ही पराठा देती तो वो नहीं बचा के लाती, लेकिन आज मैंने उसको दो दे दिए थे ना, तो वो बचा के ले आई। अच्छा, बच्चों को ना कोई भरोसा नहीं होता है, कभी-कभी ना बच्चों को स्कूल में इतनी भूख लगती है कि वो दो पराठे भी उनके लिए कम पड़ते हैं, और कभी वो ऐसा मतलब घर में आके बताते हैं कि आज टाइम ही नहीं लगा या लंच ब्रेक जो है जल्दी ख़त्म हो गया। लंच ब्रेक तो अपने टाइम पे ही ख़त्म होता है, लेकिन हो सकता है बच्चों की स्पीड खाने की थोड़ा सा ऊपर नीचे हो जाती होगी, तो बस यही रीज़न है।
ना मैंने आपको बच्चों का टिफ़िन इसलिए खोल के दिखाया क्योंकि एक बार पहले कमेंट आया था कि आपको कैसे पता कि आपके बच्चे मतलब टिफ़िन पूरा फिनिश करके ही आते हैं या फिर वो स्कूल में फेंकते नहीं हैं। तो टिफ़िन दिखाने का मेरा रीज़न यही था कि जब उनको बचाना होता है तो वो एज़ it is बचा के घर पे ले आते हैं, जितनी उनको भूख होती है वो खा लेते हैं। और यहाँ पर देखिए क्योंकि मुझे भी पता था कि मैंने आज वंशिका को ज़्यादा पराठे दिए हैं तो वो थोड़ा बहुत जो है बचा के लेकर आएगी। तो क्योंकि इस चीज़ के लिए मैं उसको डांटती नहीं हूँ तो इसीलिए बच्चे झूठ भी नहीं बोलते हैं और ना ही इस तरीके की कोई हरकतें करते हैं। तो इसीलिए मैं बहुत ज़्यादा श्योर रहती हूँ कि मेरे बच्चे टिफ़िन फेंक के नहीं आएंगे स्कूल, वो खा के ही आएंगे, चाहे वो आधा खा के आए आधा वो घर बचा के लेकर आए। तो ना ये मेरी पूजा का टाइम हो गया था, लेकिन मैंने ग्रॉसरी शॉप से मंगवाया हुआ था मिल्क और बच्चे भी ट्यूशन गए हुए थे तो आ, मैं ना यहाँ पर बर्तन धो के अपना टाइम पास करने लगी कि ऐसा ना हो कि मैं पूजा पे बैठ जाऊँ और फिर वो मिल्क वाले भैया आ जाएं मिल्क देने के लिए, तो फिर मुझे पूजा से उठना पड़ेगा। काफ़ी देर मैंने वेट किया बट वो नहीं आए और इस बीच जो है बच्चे भी घर आ गए थे, तो फिर जो है मैं चली गई हूँ पूजा करने के लिए। आज थोड़ा सा टाइम ज़्यादा हो गया है, मतलब साढ़े सात पौने आठ के करीब हो गया है, वरना तो सवा सात से साढ़े सात के बीच जो है पूजा हो जाती है। बट यहाँ पर मैंने पूजा कर ली है और ये जो लोबान है इसको मैं जला दूँगी। तो इसको ना मतलब एक कपूर रख के मैं जलाती हूँ, तो कपूर के साथ साथ ये लोबान भी जल जाती है, तो इससे खुशबू जो है ना वो डबल आ जाती है। और अब बस पूरे घर में मैं इसी तरीके से जो है इसका धुआं दे दूँगी। के टाइम में ना इस तरीके से लोबान ज़रूर जलानी चाहिए। सुबह के टाइम भी जला सकते हैं, शाम के टाइम भी जला सकते हैं, बहुत अच्छा लगता है, दिल को बहुत तसल्ली मिलती है। दोपहर में मैंने बनाई थी अरहर की दाल, तो बस वही बची हुई थी, उसको मैंने कर लिया है गरम। कैसा रहा?
बहुत अच्छा।
मार्क्स बताए अपने? क्या बोला मैम ने?
मैम बहुत खुशी।
तो खड़ा होके बात तो कर लिया कर।
आइसक्रीम चम्मच भी जमा दिया।
ये क्या करा?
आइसक्रीम बना रहा था नींबू पानी नींबू पानी की।
आइसक्रीम, नींबू पानी को जमा दिया।
और साथ में चम्मच भी जमा दिया।
वेदांश खांसी हो जाएगी,
अकेले खा रहे हैं, मेरे को भी दे दे। आप तो खिलाती हो नहीं।
टेस्ट करवाएगा वो दीदी को थोड़ा सा। अभी थोड़ी देर रहने दे, चम्मच टूट जाएगा, रख दे उसे थोड़ी देर अभी।
पहले पहला टेस्ट मैं करूंगा।
हाँ
देख रहे हो इसको, पहला टेस्ट मैं करूंगा।
अच्छी है?
बहुत ज़्यादा।
आराम से खाना।
है मुझे
होममेड आइसक्रीम अच्छी हो रही है?
ठंडी। बहुत अच्छी लग रही है। अच्छा ऐसी बनाए थे।
हम्म। हाँ। देखिए ये मिल्क अब आया है मतलब मैं सिक्स थर्टी से जो है उनको ऑर्डर दे के बैठी थी और उन्होंने करीब साढ़े आठ बजे ये मिल्क भिजवाया है और अब मुझे इसको गर्म करना है, लेकिन उससे पहले जो है ना मैं आटा गूंद लूँगी। तो सब्ज़ी मैंने बनाई है आलू बैंगन की और अभी बस मुझे यहाँ पर आटा गूंदना है और उसके बाद जो है मैं गर्मा गर्म रोटियाँ बना दूँगी और दाल मेरे पास बची हुई ही थी। कई बार कमेंट्स आ जाते हैं कि आप ऐसे बासी खाना क्यों खाते हो, दिन का बचा हुआ। आ, मतलब ऐसा होता है वैसा होता है, काफ़ी सारी चीज़ें। लेकिन मैं बता दूँ कि अगर आप दिन में कुछ चीज़ बना रहे हो तो वो शाम तक इतनी ज़्यादा बासी नहीं कहलाती है। और आज से ही नहीं, बचपन से ही हम लोग मतलब खा लिया करते थे, ऐसी कोई बात है नहीं। और खाना फेंका भी नहीं जाता है। और ऐसा भी नहीं है कि खाना एग्जैक्टली उतना ही बने कि जितने आपके घर के मेंबर हो, थोड़ा बहुत जो है खाना बच ही जाता है। इस वजह से हम लोग जो है लेफ़्ट ओवर जो फूड होता है ना, उसका यूज़ कर लेते हैं, उसको खा लेते हैं। चाहे रात का बचा हो तो सुबह खा लेते हैं, सुबह का बचा हुआ तो रात को खा लेते हैं। यहाँ क्या आदत है ना कि मुझसे ना खाना वेस्ट नहीं होता है, मतलब कि मैं जो लेफ़्ट ओवर खाना होता है उसको फेंक नहीं सकती हूँ। मुझे कभी मजबूरी में ऐसा करना पड़ जाए ना तो मुझे बहुत ज़्यादा बुरा लगता है। और कहते हैं कि खाना जो है फेंकना भी नहीं चाहिए, बहुत सारी बीमारियाँ होती है। तो अच्छा यही रहता है कि कोई नहीं, आप उसको खा लो। और वैसे भी जब फ्रिज में रखा होता है खाना तो वो इतना ज़्यादा ख़राब होता नहीं है। और बचपन से ही हम लोग ऐसे खाते आए हैं। यहाँ पर देखिए मैंने रोटियाँ बना दी है और अभी मैं लगा रही हूँ वंशिका के पापा की प्लेट। तो बस मैंने थोड़ी सी जो है आलू बैंगन की सब्ज़ी रखी है, साथ में रखी है अरहर की दाल, थोड़ा सा मिर्ची का अचार और साथ में दो रोटियाँ। तो ये है हमारा आज का डिनर। और बच्चों को मैंने खाना दे दिया है, तो वंशिका ने तो मना कर दिया था कि उसको अभी नहीं खाना है, वो अपना होमवर्क करने के बाद ही खाएगी, बट वेदांश से जो है कंट्रोल नहीं होता है।
उसके आगे नहीं आता कट
जो है मैं वंशिका के लिए मैंगो कट कर रही हूँ क्योंकि मैंगो लवर है वंशिका। और वैसे उसको वाटरमेलन भी बहुत अच्छा लगता है। वो ज़िद भी कर रही थी कि आप इस बार मेरे लिए नहीं लेकर आए, बट मैंने वही बोला कि मैंगो का सीज़न है, साल में एक बार आएगा और उसमें भी बस एक दो महीने के लिए ही रहता है, तो अभी मैंगो ही खा लो।
मैंगो लवर वंशिका डोबरियाल।
मुझे सारे फ्रूट्स बहुत अच्छे लगते हैं और उनमें से मेरे फेवरेट है वाटरमेलन और मैंगो।
हम्म। मीठा है ना?
बहुत ज़्यादा।
को खाना वाना देने के बाद यहाँ पर मैं जो है ना अपने लिए नीचे गद्दा लगा रही हूँ। तो एसी जो है हमारा इसी रूम में है और अभी जो है एसी की ज़रूरत फ़ील होने लगी है। तो इसी वजह से ना अभी मैं अपना जो है एक गद्दा नीचे डाल लेती हूँ क्योंकि बेड पे जगह नहीं होती है। बच्चे बड़े हो जाते हैं ना तो पूरा मतलब <laughs> बेड पे फैल करके सोते हैं। इसीलिए मैं अपना ये रहता है कि मैं अलग से सो जाऊँ और जब मैं सुबह उठूँ तो किसी को डिस्टर्ब भी ना हो, मैं आराम से उठ जाऊँ। तो बस मैंने वहाँ पर जो है अपना गद्दा लगा लिया है। इधर मैं दही जमाने के लिए आई हूँ और एक ग्लास दूध मैंने अपने लिए गर्म किया है। बाकी आज किसी ने भी दूध नहीं पिया, किसी को भी मन नहीं था, तो बस मैंने यहाँ पर दूध ले लिया है। और ये है नेक्स्ट डे मॉर्निंग, मतलब कि ये आज सुबह का ही दिन है। और सुबह सुबह इतनी ज़्यादा गर्मी लग रही थी ना और इतना गंदा मौसम हो रहा है ना आजकल, पूरा का पूरा धूल भरा मौसम हो रहा है। जब मैं सुबह उठी और मैंने अपनी बैल्कनी देखी ना तो जितनी मैंने कल इवनिंग में बैल्कनी धोई थी ना, वो सारी की सारी धूल से जो है ना बिल्कुल मतलब धूल आ गई थी उसमें बहुत ज़्यादा। बट ये है कि अभी का जो काम है वो झाड़ू लगा के चल जाएगा तो मुझे वॉश नहीं करना पड़ेगा। यहाँ पर मैं बच्चों की वाइट शर्ट में कर रही हूँ प्रेस, क्योंकि बच्चों की जो वाइट शर्ट है ना ये डेली के डेली धुलती है, क्योंकि डेली गंदी करके लेकर आते हैं, तो मुझे ये डेली धो के डालनी पड़ती है और फिर नेक्स्ट डे जो है मैं इसमें प्रेस कर देती हूँ। उससे पहले ना मैं यहाँ पर आलू चढ़ा के गई थी और आज जो है बच्चों को टिफ़िन में मैं देने वाली हूँ आलू टमाटर की सब्ज़ी और साथ में मैं दूँगी उनको पूरियाँ। नाइट में ना जब मैं बच्चों से पूछ रही थी कि तुम कल क्या ले जाओगे, तो एकदम से वंशिका ने बोला कि मम्मा आप ना हमारे लिए आलू टमाटर की सब्ज़ी और पूरी बना देना। तो मुझे ऑप्शन भी अच्छा लगा क्योंकि आज जो है वंशिका के पापा को भी ऑफिस जाना था, तो सबके टिफ़िन का जो है काम हो जाता। बच्चों के लिए मैं पूरियाँ बनाऊंगी बट उनके लिए पूरियाँ नहीं बनाऊंगी टिफ़िन के लिए, उनके लिए मैं बनाऊंगी रोटियाँ। तो आलू जो है अच्छे से बॉईल हो गए हैं, मैंने इनको अच्छे से जो है मैश कर लिया है, जो पोटैटो मैशर होता है उससे। और एक तरफ मैंने चढ़ा दी है कढ़ाई, उसमें डाल दिया है मस्टर्ड ऑयल। जैसे ही तेल गरम हो गया है मैंने इसमें जीरा और हींग ऐड कर दी है और साथ में मैंने इसमें तीन टमाटर जो है कट कर दिए थे वो डाले हैं। और आज मेरे पास इसमें डालने के लिए कसूरी मेथी नहीं थी तो वो मैं नहीं डालूंगी, वरना इसी टाइम पे मैं इसमें कसूरी मेथी भी ऐड कर देती हूँ और जो टेस्ट आता है ना उससे बिल्कुल जो भंडारे वाली सब्ज़ी का टेस्ट आता है ना वो होता है। बट जब चीज़ें नहीं होती तो इसी तरीके से मैनेज करना पड़ता है। फिर मैंने इसमें डाल दिए हैं सारे के सारे ड्राई मसाले, अच्छे से जो है इनको मिक्स करेंगे और ढक के तब तक पकाएंगे जब तक टमाटर गल ना जाए। और यहाँ पर देखिए टमाटर अच्छे से गल चुके हैं। जब तक ये मसाले भुन रहे थे ना उतनी देर में मैंने पूरियों का आटा तैयार करके और छोटी-छोटी सी लोई बना ली है। अभी मुझे सिर्फ पूरियाँ बेलनी है और फटाफट से मैं उसको फ्राई कर दूँगी। तो से भुन गए हैं, मैंने ऐड कर दिए हैं इसमें आलू और इसको अच्छे से मिक्स करूँगी मैं और उसके बाद इसमें ऐड करूँगी गर्म पानी। गर्म पानी ऐड करने से सब्ज़ी थोड़ा सा जल्दी बन जाएगी। बहुत ज़्यादा भी मुझे नहीं पकाना है, इसको मैं सिर्फ दो से तीन मिनट तक के लिए ही पकाऊँगी और बहुत ज़्यादा पानी भी नहीं करूँगी क्योंकि ये पूरियों के साथ खानी है बच्चों को। और बस अभी लास्ट में मैं इसमें कट कर दूँगी हरी धनिया की पत्ती। तो यहाँ पर जो है आलू टमाटर की सब्ज़ी बनके है एकदम तैयार और ये वाली सब्ज़ी ना चावलों के साथ भी बहुत अच्छी लगती है। तो हम लोग तो कभी-कभी इसको इसी तरीके से चावलों के साथ भी बना लेते हैं, खाने में बहुत ही मज़ा आता है। मैंने यहाँ पर गरम-गरम जो है पूरियाँ भी बना ली है। पूरियों के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ मस्टर्ड ऑयल। जो मूंगफली का तेल मैं यूज़ कर रही थी वो हो गया है ख़त्म, तो मैंने सोचा चलिए मैं मस्टर्ड ऑयल में ही बना लेती हूँ और इस ऑयल में भी पूरियाँ बहुत अच्छी बनती है, ऐसा कोई ख़ास फ़र्क नज़र नहीं आता है। और यहाँ पर देखिए दोनों बच्चे रेडी हैं स्कूल जाने के लिए और आज इन दोनों को मैं छोड़ने वाली हूँ। मैंने इनके पापा को नहीं उठाया है क्योंकि जिस दिन उन्हें ऑफिस जाना होता है तो फिर मैं नहीं उठाती हूँ, मैं कहती हूँ चलो सोने ही देते, थोड़ी सी मेरी वॉक हो जाएगी। तो मैं नीचे उतर गई हूँ। हवा तो चल रही थी लेकिन धूल भरा मौसम था। जो बादल नज़र आ रहे हैं वो एक्चुअल में बादल नहीं है, धूल की जो परत होती है ना वो है। थोड़ा सा वीडियो मैंने आज यहाँ पर भी शूट कर लिया। वंशिका अपना बैग लेके खुद जाती है बट विधांश नहीं जाता है। और बस यहाँ पर सभी स्कूलों की इस टाइम पे ना बस खड़ी रहती है, मतलब इतनी भीड़ होती है ना मॉर्निंग में, तो स्कूल बस एक के पीछे एक लगी होती है। उसके बाद मैं बच्चों को छोड़ के घर आई, हस्बैंड को ऑफिस भेजा और अपना जो भी मेरा मॉर्निंग रूटीन होता है अपने घर के काम किए, नहा धो के अभी आ गई हूँ अपना स्किन केयर करने के लिए। है तो सबसे पहले लगाया है थोड़ा सा सनस्क्रीन, उसके बाद मॉइस्चराइज़र और उसके बाद अपनी जो डेली क्रीम मैं लगाती हूँ वो। अच्छा वैसे तो गर्मी है लेकिन स्किन इतनी ज़्यादा ड्राई हो जाती है ना कि बिना मॉइस्चराइज़र के काम नहीं चलता है, तो मॉइस्चराइज़र लगाना मेरे लिए तो बहुत ज़रूरी हो जाता है। उसके बाद मैंने यहाँ पर हल्की सी लिपस्टिक लगाई है, बिंदी लगाई है, सिंदूर और मेरा सुबह का मेकअप बिल्कुल डन है। मेरा काफ़ी जल्दी ख़त्म हो गया था तो अभी मैं यहाँ पर अपने लिए फ्रूट कट करूँगी, फ्रूट में पपाया कट करूँगी और बस ठंडा ठंडा फ्रिज का पपाया खाने में बहुत मज़ा आता है और साथ ही ना ये मीठा भी बहुत ज़्यादा था। जो पपाया कट करने के बाद अंदर से रेड होता है ना वो बहुत मीठा होता है। तो बस मैं इसको कट करूँगी, इसमें थोड़ा सा जो है काला नमक डालूँगी और ये है मेरा मी टाइम। अभी एक घंटा मेरे पास है, एक से डेढ़ घंटा। उस एक से डेढ़ घंटे में मैं अपना टीवी चला के बैठ जाऊंगी, कोई अच्छी सी मूवी देख लूँगी और साथ में अपना फ्रूट इंजॉय करूँगी। और बस इसी के साथ जो है अपने इस वाले वीडियो का एंड करूँगी। तो वीडियो अगर थोड़ा सा भी पसंद आया होगा तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करना, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना। मैं आपसे आगे मिलती हूँ और भी न्यू वीडियो के साथ, तब तक ले bye and take care.